आप सिर्फ मेरी आवाज बने घर्फार्थी करोड़ो नागरी की सोच बन जाओंगा। आप मुझे हेलमेट मैं की नाम से जान सेंगे। मुझे अपना परिशे देने का कोई ये चीज़े नहीं है। भारत के 75 में सुद्रतर दिवसारा है लेकिन फिर भी हर कोई अपनी रफ्तार में लगा हुआ है। कहीं न कहीं देश के प्रति जो हमारा कर्तब पे होना चाहिए हमारी युवाओं का वो कहीं न कहीं हम उससे भाग रहे हैं। हम कहीं न कहीं अपने आपको सुरक्षित रखने के चकर में आज हम कहीं न कहीं बेरोजगार हैं और आप देश के अंदर आने वाली प्रति दीन समस्याओं की जो चुनोतिया बढ़ती जा रही है। आप जैसा कि जाते हैं किसी से चुपा नहीं है। मैं पिछले साथ सालों में अपने मित्र को खोने के दौरान अभी तक बाइस राज्यों में उन्चा ज़र्लों को हेलमेट दे चुका हूँ और लगबग साथ लाग बच्चों तक निशन कुस्तके पहुंचा चुका हूँ। यह ऐसा क्यों किया हूँ ताकि हमारा देश सड़क दुरगटना मुक्त बन सके और हमारा ही देश जो 74 साल जादी के बाद सो फिज़डी साक्चर नहीं हो पाया। आप चाहत्रवा स्वतंतरा दीवस पर हमारे हैं, और ताकि हमारा देश सो फिजदी साक्षर बन सकी। जब साक्षर होगा, तभी तो वो स्वतंतरा दीवस और गर्टंतर दीवस के बारे में वो समझ पाएगा। आखी रिज़कों समझाने कि ये कौन है। हम हर्ची सोचते हैं कि सरकार करेगी, लेकिन कहीं न कहीं हमारी जिमेदारिया होती हैं समा से, बहुत दूर चले जाते हैं। तो मैं इस पर चाहत्रवा सोतंतरा दीवस पर है। मैं और भी आठ लगों की पीच एक नया सरक शुरप्षक एक टीगा लेका लेका आ रहा हूं, ताकि मैं आप समीके कोरोहों के साथ मैं जूर सकूं। कोरोहों लोग मुझे ये आंकडे बुचदे नहीं। लेकिन मैं चाहता हूँ आमंतरत कर रहा हूँ कि मैं करोरों लोग को बता सकूँ कि आखिर देश के मुल्मुत समस्याइं जो है जो हम प्रती बस एड़ लाक मौत सणक दुरगटना में हो रही है वह हमारे जीसे बीचे हैं हमारा ही मित्र सणक दुरगटना में कोया आपके भी मित रहे हैं और यह हर दल्यों में सबस्याइं लेकिन फिर भी हम याग नहीं पा रहे हैं और कहीं नगाई हतास हैं हम करे तो क्या करें जो मैं चाह रहा हूँ जो दुप्लिकेट हेलमेट्स हैं जो हमारे देश के अंदर आने वाले तीन साल में कायब कर लगे यह तब ही संबह है जब आप लोग हमसे जुरेंगे और उसके लिए मैं आप सभी को एक सणक शुरच्चा का टीका भी दे रहा हूँ जिसके लिए मुझे कोई हेलमेट कम्पनिया एक उपए नहीं दे रही है नहीं कोई बीमा कम्पनिया लेकिन मैं आप लोगों के बीच ही आपकी जान प्यारी है हमारे लिए मैं इसलिए लेकर आ रहा हूँ मेरा हेलमेट मैं इंडिया.com साइब है यहां पर भार सरकार ने जिस कंपनियों का लाइसस दे राखा है आप वहाँ पर जाए एक मिनान से जो आप हेलमेट पांते हैं जो मार्केट से रुबए का मिलता है वहां भी भी प्राइजी है वो आपको चूच करना है, जो आप हेलमेट का आप आउडर देगें, और उसके साथ हम आपको पांच लाग का दुरभटना भीमा देगें, वही हमारा स्वरंप्सवर्चा का ठीका है, वो एक साल के लिए नहीं होगा, वो हर साल 75 साल के लिए होगा, जैसे कि हमें यकीन नहीं हो रहा था, कि हम 75 साल में आ गए हैं, और इस देश के प्रते जिम्मेदारी हैं, हमें कुछ कारे करने की, साइद हम लोग के एक दूसरे का हांस देते हैं, वो बिलीब नहीं होता है, लेकिन मैं पिछले साथ सालों से कारे करते करते हैं, अपने घर तक भी बेच चुपा हू और मुझे कोई बताने के जुरूत नहीं, यहना मैं किसी से एक गूपे मांगा हूँ, और फिर भी मैं आपके सामने इस समस्या लचनों के से लड़ रहा हूँ, मैं आपको अपनी समस्या बताने नहीं आया हूँ, मैं दूसरों की समस्या के लिए लड़ रहा हूँ, और मैं आप उसके जाकर कि अब उचेंद लिश्ट करें आप उसका बीमा ले सकें और जैसा कि आप बहुत सारी तमाब गमपनीया हैं हेलमेटे की आज भी मैं ऑई स्सक्राइपिति अवाले और मेरे से पुस्तब लेने होले अनाब भीच्च्चे थे तो मैंने देखा उनके माता पिता के मरने के बाद आज उपर वो मर गए होंगे, देख रहे होंगे, आखिर उनके बच्चे की परवरिस कैसे हो रही है, वो मुझे दर्द यहां तक आए, इसलिए हम ने सोचा कि अब जो दुरघटना होगी जो भविस्त में, उस माता जो बच अब पुस्तक बुनी को मिलेगी, जिनके पास हेलमेट बीमा का पेपर होगा, यह जो बीमा पेपर है हेलमेट में कि जिस आप से एक उपए नहीं ले रहा हूँ, इसलिए है ताकि आप हम से जूर सके, आप जूवा है, सोचल मेडिया पे सब्कूत करते, ताकि हम आपकी प् सब्सक्राइब कर सके, तभी हो पाएगा जब हम से जूरेंगे, और मैं एक साल के नहीं आ रहा हूँ, ताकि हमारा भारत जो बहुत के पाले अस्तान पर बना हुआ है, वो नीची आ सके, तो हम कह सके कि हम बदला उला पक्ते, इस देस में हम लोगों की बहुत सारी इच्प हमारी साइट से वहाँ पर जाए, वहाँ पे सारे हम क्या क्या करने वाले हैं, क्या क्या बदलाव लेकर क्या आ रहे हैं, आप वहाँ पे समझे और हम से चुड़ें, हमें बहुत कुछी रोजी, ताकि हमारे हिस्ट में हमारा सभी है, तो बहुत को धन्य बात सुने के लिए मैं हेलमेट में राग में दूँ जाए